अच्छा जी, अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। <clears throat> इस लेक्चर में जो चीज़ हम लोग डिस्कस करने लगे हैं वो है आपकी interest rate hedging. तो हम डिस्कस करेंगे interest rate hedging. अच्छा, interest rate hedging आपने तब पढ़ना है जब आप एक बार जो है वो फॉरेन करेंसी हेजिंग पढ़ चुके हैं, तो आपको आसानी होगी, क्योंकि कुछ टर्म्स जो मैंने फॉरेन करेंसी हेजिंग में पढ़ाई हैं वही यहाँ interest rate hedging में भी मैं इस्तेमाल कर रहा हूँ और उनको दोबारा ज़ाहिर एक्सप्लेन नहीं करूँगा क्योंकि एक बार वहाँ पर मैं एक्सप्लेन कर चुका हूँ। तो मकसद जो है इस लेक्चर का वो ये है कि मैं आपके साथ interest rate hedging की टेक्निक्स डिस्कस करूँ और interest rate hedging किस तरह से करी जाती हैं और किस तरह से जो इंटरेस्ट रेट का रिस्क है उसको रिड्यूस किया जाता है वो डिस्कस करूँ। इससे पहले हमें ये भी समझना होगा कि आखिर interest rate hedging करी क्यों जाती है, interest rate hedging की नीड क्या है, ज़रूरत क्या है, ठीक है। तो उसके लिए एक छोटी सी हम एग्जाम्पल लेते हैं और एग्जाम्पल कुछ इस तरह से है कि आप एज्यूम कर लें कि एक आपके पास जो है ना वो कंपनी है और वो कंपनी जो है वो यूके बेस्ड कंपनी है, यानी कि यूके में अपना जो है वो काम करती है। और लेट से कि आज जो दिन है, टुडे, आज का जो दिन है वो है फर्स्ट जनवरी का दिन, पहली जनवरी वाला दिन है आज, ठीक है। ये जो यूके बेस्ड कंपनी है, इस यूके बेस्ड कंपनी को आज से तीन महीने बाद, जनवरी, फरवरी और मार्च ख़त्म होने पर, यानी कि आज से तीन महीने बाद, आफ्टर आफ्टर थ्री मंथ्स, आज से तीन महीने बाद, यानी कि पहली अप्रैल को, फर्स्ट अप्रैल को, आज से तीन महीने बाद यानी कि फर्स्ट अप्रैल वाले दिन वन हंड्रेड थाउजेंड पाउंड्स का लोन चाहिए होगा। और ये वन हंड्रेड थाउजेंड पाउंड्स का जो लोन है इसको चाहिए होगा लेट से फॉर सिक्स मंथ्स, ठीक है। बात समझ रहे हैं? देखिए आज तो पहली जनवरी है, इस कंपनी को पहली अप्रैल को यानी कि आज से तीन महीने बाद वन हंड्रेड थाउजेंड पाउंड्स का लोन चाहिए होगा और छः महीने के लिए ये लोन चाहिए होगा, which means कि इस कंपनी को जो लोन की ज़रूरत होगी वो फर्स्ट ऑफ अप्रैल से, हम इसको कंटिन्यू करते हैं, अप्रैल, मई, जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर। I repeat, अप्रैल, मई, जून, जुलाई, अगस्त और सितंबर, यानी कि फर्स्ट अप्रैल से लेकर फर्स्ट ऑफ अक्टूबर इस टाइम पीरियड के लिए इसको जो है वो एक वन हंड्रेड थाउजेंड पाउंड्स की ज़रूरत होगी, नीड होगी, लोन चाहिए होगा।
अब लेट से हम ये कह लेते हैं कि आज का जो इंटरेस्ट रेट है, यानी कि अगर आज कोई बाज़ार में जाकर लोन ले तो उसको 10 परसेंट इंटरेस्ट देना पड़ता। विच मीन्स कि अगर आज इस कंपनी को लोन चाहिए होता, इफेक्टिवली आज से तीन महीने बाद चाहिए, लेकिन अगर इस कंपनी को आज लोन चाहिए होता तो इसकी जो इंटरेस्ट की कॉस्ट होती वो one hundred thousand multiplied by ten percent multiplied by छः महीने के लिए चाहिए तो सिक्स ओवर ट्वेल्व कितना बन जाता है? Hundred thousand multiplied by ten percent multiplied by six over twelve, ये बन जाता है पाउंड्स फाइव थाउजेंड। ये इंटरेस्ट पे करना पड़ता। जब आप लोन लेते हैं तो उसके अगेंस्ट आप इंटरेस्ट पे करते हैं, तो ये वो इंटरेस्ट का अमाउंट है जो इस कंपनी को पे करना पड़ता। लेकिन हो क्या रहा है कि क्योंकि लोन आज नहीं चाहिए बल्कि आज से तीन महीने बाद मैं बोरोइंग करूँगा, तो मसला ये आ जाता है कि जो आज का दस परसेंट का बोरोइंग का रेट है, हो सकता है कि आज से तीन महीने बाद ये रेट ना हो। मिसाल के तौर पर लेट से कि फर्स्ट ऑफ अप्रैल को ये एक्सपेक्टेशन है या कंपनी ये एक्सपेक्ट कर रही है कि जो इंटरेस्ट रेट है वो बारह परसेंट हो जाएगा, यानी कि जब फर्स्ट अप्रैल को ये कंपनी लोन बोरो करेगी तो इसको hundred thousand into twelve percent into six over twelve यानी कि पाउंड सिक्स थाउजेंड का इंटरेस्ट देना पड़ेगा। तो सर मसला क्या आ रहा है? मसला ये आ रहा है कि कंपनी को वन थाउजेंड इंटरेस्ट ज़्यादा देना पड़ेगा क्योंकि कंपनी एक्सपेक्ट कर रही है कि आने वाले दिनों में जो इंटरेस्ट रेट है वो चेंज होकर और वो इंक्रीज़ हो जाएगा। तो सर हमें करना क्या होगा? हमें किसी तरह से कुछ ऐसे टूल्स यूज़ करने होंगे जिससे हम इस रिस्क को मिनिमाइज़ कर लें कि अगर फ्यूचर में इंटरेस्ट रेट ज़्यादा भी हो जाता है तो कंपनी को नुकसान ना हो, या कंपनी जो है वो दस के बजाय बारह परसेंट की वजह से जो छः हज़ार इंटरेस्ट दे रही है, पाँच हज़ार के बजाय हज़ार पाउंड्स का ज़्यादा इंटरेस्ट दे रही है, किसी तरह से इस इस एक्स्ट्रा कॉस्ट को बचा लिया जाए। अब इस तरह की हेजिंग के लिए जो हमारे पास टूल्स अवेलेबल हैं, यानी कि जो तरीके हम यूज़ कर सकते हैं, उसमें से नंबर वन, पहला तरीका आपका कहलाता है फॉरवर्ड फॉरवर्ड रेट एग्रीमेंट। ठीक है, ये पहला तरीका है जो हम डिस्कस करेंगे। क्या? फॉरवर्ड रेट एग्रीमेंट या forward rate agreements. Number two, दूसरी चीज़ जो हम डिस्कस करेंगे वो है हमारे इंटरेस्ट rate futures. ठीक है जी, इंटरेस्ट रेट फ्यूचर्स हम यूज़ कर सकते हैं। तीसरा जो टूल हमारे पास अवेलेबल है वो कहलाता है इंटरेस्ट रेट ऑप्शंस। ये भी एक हेजिंग इंस्ट्रूमेंट है जो हम यूज़ कर सकते हैं। चौथा जो तरीका हम डिस्कस कर सकते हैं वो कहलाता है इंटरेस्ट रेट स्वैप। हम इंटरेस्ट रेट स्वैप भी यूज़ कर सकते हैं। अब ये तरीके कैसे इस्तेमाल होंगे, एक एक कर कर इनको डिस्कस करते हैं। और हम लेट से सबसे पहले जो चीज़ डिस्कस करते हैं वो हम अपने फॉरवर्ड रेट एग्रीमेंट्स को डिस्कस कर लेते हैं। ठीक है जी, तो हम अब डिस्कस करते हैं फॉरवर्ड, फॉरवर्ड रेट एग्रीमेंट्स को और देखते हैं कि फॉरवर्ड रेट एग्रीमेंट्स आखिर क्या होते हैं। ये हमारा पहला टूल है। ठीक है, फॉरवर्ड रेट एग्रीमेंट जो हैं वो फॉरवर्ड रेट कॉन्ट्रैक्ट्स जो आपने फॉरेन एक्सचेंज करेंसी रिस्क की मैनेजमेंट में डिस्कस किया था उसी तरह या उस, उस, वही होते हैं आप कह सकते हो, या बहुत ज़्यादा उससे सिमिलर होते हैं। किससे सिमिलर होते हैं? Similar, similar to forward, similar to forward rate contracts. Sir ये फॉरवर्ड रेट कॉन्ट्रैक्ट्स हमने कब डिस्कस किए थे? ये फॉरवर्ड रेट कॉन्ट्रैक्ट्स हमने डिस्कस किए थे जब हम foreign exchange currency, foreign exchange currency risk management पढ़ रहे थे। Foreign exchange risk, exchange currency की रिस्क मैनेजमेंट में हमने फॉरवर्ड रेट कॉन्ट्रैक्ट्स डिस्कस किए थे, जिसमें आज बैठकर मैं फ्यूचर का बाद वाले किसी दिन का रेट, एक्सचेंज रेट डिसाइड कर लेता था। बिल्कुल उसी तरह से ये फॉरवर्ड रेट एग्रीमेंट्स हैं। सर इसकी डेफिनेशन क्या हो सकती है? इसकी डेफिनेशन हो सकती है it is a contract, it is a contract arranged now, it is a contract arranged now, यानी कि एक ऐसा कॉन्ट्रैक्ट जो अभी अरेंज हुआ हो, that fixes the rate of interest, the rate of interest for a future loan और deposit, for a future loan और डिपॉजिट। यानी कि ये एक ऐसा कॉन्ट्रैक्ट होता है जिसमें हम फ्यूचर के किसी दिन जो हम लोन लेंगे या पैसे डिपॉजिट करेंगे उसका रेट आज ही डिसाइड कर लेते हैं, आज ही लॉक कर लेते हैं और आज ही वो रेट एग्री कर लेते हैं। अब ज़रा इसको एक एग्जाम्पल के ज़रिए समझते हैं। तो हम एक एग्जाम्पल बनाते हैं। अच्छा जी, एग्जाम्पल क्या हो सकती है? लेट से हम ये कहते हैं कि आज जो है ना, टुडे, आज है फर्स्ट जनवरी, आज का दिन क्या है, पहली जनवरी का दिन है, ठीक है। और लेट से एक कंपनी है एबीसी कंपनी, और उस एबीसी कंपनी को, अ, टेन मिलियन डॉलर्स की ज़रूरत होगी, ठीक है ना, dollar ten million, dollar ten million, दस मिलियन डॉलर्स की ज़रूरत होगी। ज़रूरत होगी यानी कि इसने ये दस मिलियन डॉलर्स का लेना होगा लोन, और ये लोन जो इसने दस मिलियन डॉलर्स का लेना होगा ना, ये लेना होगा फॉर सिक्स मंथ्स, छः महीने के लिए लोन लेना होगा, ठीक है, स्टार्टिंग फ्रॉम, स्टार्टिंग फ्रॉम फर्स्ट अप्रैल, और पहली अप्रैल को लेना होगा, यानी कि इफ़ेक्टिवली इस कंपनी को जो लोन लेना होगा वो फर्स्ट अप्रैल से लेकर, फर्स्ट अप्रैल से लेकर और अप्रैल मई जून जुलाई अगस्त सितंबर, फर्स्ट अप्रैल से फर्स्ट अक्टूबर तक के लिए इसको लोन की ज़रूरत पड़ रही है। अब हम ये कह लेते हैं कि लेट से ये कंपनी जो है वो फॉरवर्ड रेट एग्रीमेंट में जाना चाहती है, ठीक है। अच्छा, आज फर्स्ट ऑफ जनवरी है और आज एक फॉरवर्ड रेट एग्रीमेंट जिसको हम एफ आर ए कहते हैं वो अवेलेबल है सेवन परसेंट पर, और वो फॉरवर्ड रेट एग्रीमेंट में ये लिखा हुआ है कि अगर आप फर्स्ट अप्रैल से फर्स्ट अक्टूबर तक लोन लेना चाहते हो तो रिगार्डलेस के अप्रैल के महीने में क्या इंटरेस्ट रेट होगा, हम आपसे सेवन परसेंट ही इंटरेस्ट चार्ज करेंगे। ये रेट जो है ये हमने तय कर लिया और आज ही हम इस कॉन्ट्रैक्ट पर साइन कर देते हैं।
यानी कि साइन कब हो रहा है? साइन हो रहा है फर्स्ट जनवरी को। फर्स्ट जनवरी को ही आप एक फॉरवर्ड रेट एग्रीमेंट में एंटर हो गए और उस फॉरवर्ड रेट एग्रीमेंट में जो रेट लिखा हुआ है सेवन परसेंट, वो ये डिनोट कर रहा है कि पहली अप्रैल से लेकर पहली अक्टूबर के बीच में अगर आप हमसे लोन लोगे तो हम सेवन परसेंट का रेट आपसे चार्ज करेंगे, रिगार्डलेस के पहली अप्रैल को मार्केट में बोरोइंग का नॉर्मल जो रेट है वो क्या चल रहा है। जो भी रेट चल रहा होगा हम आपको जो लोन है ना वो सात परसेंट के हिसाब से ही देंगे, हम मार्केट के रेट को फॉलो नहीं करेंगे। अच्छा, मार्केट में कुछ भी रेट हो सकता है क्योंकि आज पहली जनवरी है, मुझे नहीं मालूम कि पहली अप्रैल को क्या हालात होंगे, लेकिन जो भी हालात होंगे सात परसेंट पर ही, सात परसेंट का एक तरह से फॉरवर्ड रेट एग्रीमेंट आप साइन कर लो और सात परसेंट के फॉरवर्ड रेट, सात परसेंट के रेट पर ही आपको लोन दिया जाएगा। अब दो तरह के केसेस हो सकते हैं। केस नंबर वन ये हो सकता है कि जब पहली अप्रैल वाला दिन आए तो लेट से जो एक्चुअल इंटरेस्ट का रेट है ना, जो बाज़ार में या मार्केट में रेट चल रहा हो, वो मिसाल है कि चल रहा हो पाँच परसेंट, ठीक है। अब क्या होगा? अब कुछ ऐसा होगा कि अगर मार्केट का रेट पाँच परसेंट चल रहा है तो इसका मतलब अगर आप पहली अप्रैल को दस मिलियन का लोन लेते हो और मार्केट से लेते हो तो उस पर पाँच परसेंट का इंटरेस्ट लगेगा, और क्योंकि आप छः महीने के लिए ले रहे हो तो one hundred ten million into five percent into six over twelve, ten million into five percent into six over twelve, ये बन जाता है आपका टू फिफ्टी थाउजेंड डॉलर्स, ये इंटरेस्ट बनता। लेकिन क्योंकि आपने फॉरवर्ड रेट एग्रीमेंट किया हुआ था, फॉरवर्ड रेट एग्रीमेंट पर आपने साइन किया हुआ था, तो अगर मार्केट में पाँच परसेंट का रेट चल रहा है तो इसका मतलब ये नहीं है कि आपकी जान जो है वो टू फिफ्टी थाउजेंड में छूट जाएगी, बल्कि आपको दो परसेंट एक्स्ट्रा पे करना पड़ेगा, क्योंकि आप पाँच परसेंट नहीं कर सकते हो, आपने ये साइन किया हुआ है कि भाई मैं सात परसेंट के हिसाब से इंटरेस्ट दूंगा। तो आप टेन मिलियन का जब हम टू परसेंट लेते हैं और उसको हम जब सिक्स ओवर ट्वेल्व से मल्टीप्लाई करते हैं तो ये further one hundred thousand dollars बनता है। यानी कि जो आपकी नेट पेमेंट होगी, जो आपकी नेट पेमेंट होगी वो नेट पेमेंट आपकी जो है वो dollar three hundred and fifty thousand dollars बनेगी।
ठीक है, तो इसका मतलब ये हो गया कि अगर इंटरेस्ट रेट जो आपका फॉरवर्ड रेट एग्रीमेंट है उससे कम हो जाता है तो आपको नुकसान होता है। अब फ्यूचर का किसी को नहीं पता, तो इसीलिए आपने साइन कर लिया था, क्योंकि जो फ्यूचर में पहली अप्रैल को ये जो रेट है जो पाँच परसेंट है वो नौ, दस, पंद्रह, बीस परसेंट भी हो सकता था। तो आपने अपने आप को हेज करने या बचाने के लिए ये एग्रीमेंट साइन कर लिया था, बट इस केस में आपको नुकसान हुआ और साढ़े तीन लाख डॉलर्स का आपको इंटरेस्ट पे करना पड़ रहा। अच्छा, अगर कभी कभार किसी केस में आपको ये इंटरेस्ट दिया हुआ और आपसे पूछा जाए कि इफेक्टिव एनुअल रेट कितना पे कर रहे हो, तो आप एक और वर्किंग कर सकते हो कि ये साढ़े तीन लाख का जो इंटरेस्ट है ये छः महीने का है, तो सिक्स से डिवाइड और बारह से मल्टीप्लाई, यानी कि साल के लिए लोन होता, साल के लिए लोन होता, साल के लिए लोन होता, तो मुझे जो इंटरेस्ट पे करना पड़ता वो सेवन हंड्रेड थाउजेंड पे करना पड़ता। और ये सेवन हंड्रेड थाउजेंड मुझे जो पे करना पड़ रहा है ये दस मिलियन के लोन पर पे करना पड़ रहा है, तो seven hundred thousand divided by दस million multiplied by hundred percent, effective cost क्या बन रही है, seven hundred thousand divided by दस मिलियन, ये इफेक्टिव कॉस्ट आपकी सात परसेंट ही बन रही है। ठीक है, तो एक तो ये काम हो सकता है, एक तो ये काम हो सकता है कि आपका जो रेट होना वो फॉरवर्ड रेट एग्रीमेंट से कम हो जाए। इस केस में आपने मज़ीद दो परसेंट की पेमेंट करनी होगी, क्योंकि आपने ये बात आ, करी हुई है कि भाई मैं तो सात परसेंट के हिसाब से इंटरेस्ट दूंगा। अच्छा सर, अगर ऐसा हो जाता कि जब हम फर्स्ट अप्रैल को मार्केट जाते तो फर्स्ट अप्रैल पे जो रेट चल रहा होता वो नौ परसेंट चल रहा होता, सर इस केस में क्या होता? इस केस में ये होता कि जो आप लोन लेते ना उस लोन पे क्या होता, दस मिलियन मल्टीप्लाइड बाय नौ percent multiplied by six over twelve. I repeat, दस मिलियन मल्टीप्लाइड बाय नौ percent multiplied by six over twelve, ये बन जाता है आपका four hundred and fifty thousand dollars. लेकिन आप इतनी पेमेंट नहीं करते, बल्कि जो डिफरेंस है ना एक्चुअल का और जो रेट आपने एग्री किया है वो आपको रिफंड होता, यानी कि फॉरवर्ड रेट एग्रीमेंट की वजह से, फॉरवर्ड रेट एग्रीमेंट की वजह से इस केस में दस million multiplied by two percent multiplied by six over twelve, यानी कि हंड्रेड थाउजेंड डॉलर्स आपको वापस मिल जाते, या आप कह लो कि आपकी जो नेट कॉस्ट बनती ना वो इस केस में भी साढ़े तीन लाख ही बनती। क्यों? क्योंकि आप मार्केट में तो नौ परसेंट का रेट चल रहा है, लेकिन क्योंकि आपने एग्रीमेंट किया हुआ था कि भाई मैं तो सात परसेंट के हिसाब से ही इंटरेस्ट दूंगा रिगार्डलेस के मार्केट में क्या भी रेट हो, कोई भी रेट हो, तो इसका मतलब ये हो गया कि आपकी कॉस्ट जो है वो साढ़े तीन लाख रुपए के हिसाब से ही होगी।
तो इसका मतलब हम ये कंक्लूड कर सकते हैं कि फॉरवर्ड रेट एग्रीमेंट में जो रेट स्पेसिफाइड होता है, फॉर एग्जांपल यहाँ पर सात परसेंट, तो कंपनी का जो इफेक्टिव रेट हो जाता है ना वो सात परसेंट ही हो जाता है, रिगार्डलेस के मार्केट पाँच परसेंट पर हो, नौ परसेंट पर हो, दस परसेंट पर हो, बारह परसेंट पर हो, कुछ भी हो, ठीक है। कंपनी ने जो पैसे देने हैं वो कंपनी ने उस फॉरवर्ड रेट एग्रीमेंट के हिसाब से ही देने हैं। तो ये एक आपका टूल हो गया हेजिंग का, जो कि कंपैरेटिवली आसान है। नेक्स्ट टूल पर चलते हैं, जो कि थोड़ा सा कॉम्प्लेक्स होगा, ख्याल रखने की ज़रूरत। और ये नेक्स्ट टूल आपका कहलाता है interest, interest rate, interest rate futures. क्या कहलाता है? Interest rate futures. ये थोड़ा सा समझने की कोशिश करिएगा, थोड़ा सा मुश्किल होगा। इंटरेस्ट रेट फ्यूचर्स को किस तरह से यूज़ करना है इंटरेस्ट रेट के रिस्क को हेज करने के लिए, ठीक है ना। अच्छा, इंटरेस्ट रेट फ्यूचर्स के केस में क्या होता है, हम हेजिंग के लिए इंटरेस्ट रेट के जो फ्यूचर्स हैं ना उनको बाई या सेल करते हैं। अब सर फ्यूचर्स जो हैं उसकी थोड़ी सी आप टर्म्स बताएं। अगेन मैं ये कहूँगा कि जब फॉरेन करेंसी का रिस्क डिस्कस हो रहा था तो उसमें हमने फ्यूचर्स को डिटेल में देखा था, आप उससे ज़रूर इसको देखिएगा कि फ्यूचर्स क्या होते हैं। Futures are standardised contracts traded on exchange, वही सारी प्रॉपर्टीज़ यहाँ पर भी आप कह सकते हो कि अप्लाई होती हैं। सिर्फ इंटरेस्ट रेट फ्यूचर्स में कुछ जो चेंजेस होते हैं वो मैं आपसे डिस्कस कर लूँगा, लेकिन again buying and selling पर गेन या लॉस आपका होता है जिसकी वजह से आपकी मेन ट्रांजैक्शन कंपनसेट होती है। अच्छा, अब हमें फर्दर आगे जाने से पहले ये भी डिस्कस करना होगा कि जो फ्यूचर्स की प्राइस होती है, जो इंटरेस्ट रेट फ्यूचर्स की प्राइस होती है वो कैसे चेंज होती है। I repeat, जो फ्यूचर प्राइस होती है ना, इंटरेस्ट रेट फ्यूचर्स की प्राइस, वो किस तरह से चेंज होती है, ये बड़ी एक टेक्निकल और इम्पॉर्टेंट बात है। हमेशा ये याद रखना कि इंटरेस्ट रेट फ्यूचर्स की जो प्राइस होगी ना, जो इंटरेस्ट रेट फ्यूचर्स की जो प्राइस होगी वो 100 माइनस इंटरेस्ट रेट, 100 माइनस इंटरेस्ट रेट, इस तरह से कोट हुई हुई होगी। I repeat, जो फ्यूचर्स की प्राइस होगी वो 100 माइनस इंटरेस्ट रेट इस तरह से कोट हुई हुई होगी या बताई गई होगी। तो इससे हम ये भी कह सकते हैं एक चीज़, if interest rate increases if interest rate increases, अगर इंटरेस्ट रेट जो है वो इंक्रीज होगा, the future prices will decrease. बात समझ में आ रही है? इफ इंटरेस्ट रेट इंक्रीजेस, अगर इंटरेस्ट रेट इंक्रीज होगा, फ्यूचर प्राइजेस विल डिक्रीज, तो फ्यूचर की प्राइस डिक्रीज होगी। मिसाल के तौर पर लेट से अगर हम यूँ कह लेते हैं कि लेट से बाज़ार में इंटरेस्ट रेट चल रहा है दस परसेंट, तो जो फ्यूचर्स की प्राइस है वो one hundred minus ten percent ninety, अगर इंटरेस्ट रेट बारह परसेंट हो गया तो फ्यूचर्स की प्राइस एटी एट। अब एक एग्जाम्पल के हिसाब से देखते हैं कि आखिर इंटरेस्ट रेट फ्यूचर्स जो हैं वो किस तरह से इस्तेमाल हो सकते हैं और किस तरह का सवाल आ सकता है। तो एक एग्जाम्पल देखते हैं। लेट से मैं आपको ये कह देता हूँ कि आज फर्स्ट जनवरी ट्वेंटी ट्वेंटी है, ये टुडे है, ठीक है। और लेट से आज का जो इंटरेस्ट रेट है, आज का जो इंटरेस्ट रेट है वो है सेवन परसेंट, सात परसेंट का इंटरेस्ट रेट है। और लेट से एक कंपनी है और वो आज से तीन महीने बाद जनवरी फरवरी मार्च, यानी कि पहली अप्रैल वाले दिन, पहली अप्रैल वाले दिन, पहली अप्रैल वाले दिन बोरो करना चाहती है dollar six million for three months. ये कंपनी आज से तीन महीने बाद, यानी कि अगर पहली जनवरी आज है तो पहली अप्रैल को छः मिलियन डॉलर्स बोरो करना चाहती है और तीन महीने के लिए बोरो करना चाहती है, यानी कि अप्रैल, मई और जून, यानी कि बोरोइंग पीरियड होगा पहली अप्रैल से लेकर अप्रैल का पूरा महीना, मई का पूरा महीना, जून का पूरा महीना, यानी कि फर्स्ट जुलाई तक, ठीक है। अच्छा, अब जो मार्केट में थ्री मंथ अप्रैल फ्यूचर अवेलेबल है आज, वो है नाइन्टी थ्री पर, ठीक है।
और आप एज्यूम कर लो, ये, ये अभी की वैल्यू है, हाँ, यानी कि फर्स्ट जनवरी वाले दिन जो थ्री मंथ्स अप्रैल फ्यूचर है वो 93 के हैं। और आप एज्यूम कर लो कि फर्स्ट अप्रैल वाले दिन, आप एज्यूम कर लो कि फर्स्ट अप्रैल वाले दिन जो इंटरेस्ट रेट है ना वो सात परसेंट के बजाय नौ परसेंट पर चला जाएगा। फर्स्ट अप्रैल वाले दिन इंटरेस्ट रेट सात परसेंट के बजाय नौ परसेंट पर चला जाएगा। और जो फ्यूचर की प्राइस है, जो फ्यूचर की प्राइस है, जो फ्यूचर की प्राइस है वो 100 माइनस नाइन परसेंट यानी कि 91 पर आ जाएगी। हमने यहाँ पर ये पढ़ा ना कि अगर इंटरेस्ट रेट जो है वो इंक्रीज़ होता है तो फ्यूचर की प्राइस डिक्रीज़ होती है। तो अगर इंटरेस्ट रेट सात से नौ परसेंट पर गया तो फ्यूचर की प्राइस जो 93 थी वो 91 पर चली जाएगी। अब हमें ये बताना है कि कंपनी किस तरह से इन फ्यूचर्स को इस्तेमाल कर कर अपने रिस्क को हेज करती है। तो आपने दो चीज़ें याद रखनी है। नंबर वन, फर्स्ट जनवरी वाले दिन दो चीज़ें होंगी। फर्स्ट जनवरी वाले दिन कंपनी क्या दो चीज़ें करेगी? फर्स्ट जनवरी मीन्स टुडे, आज का दिन ना, फर्स्ट जनवरी मीन्स टुडे यानी कि आज का दिन। नंबर वन, पहली चीज़ जो कंपनी करेगी वो है leave, leave the transaction, leave the transaction at risk. Sir leave the transaction at risk का क्या मतलब होता है? Leave the transaction at risk का मतलब यह है कि जो ओरिजिनल आपकी ट्रांजैक्शन है ना, आप उसको, उसको नहीं छेड़ोगे। उसको नहीं छेड़ने का मतलब यह है कि आपको पता है कि आज से तीन महीने बाद छः मिलियन डॉलर्स का आपको लोन लेना है। आपको ये पता है कि आज से तीन महीने बाद इंटरेस्ट का रेट जो है वो सात परसेंट जो आज है, फ्यूचर में शायद नौ परसेंट, दस परसेंट, बारह परसेंट, पंद्रह परसेंट, बीस परसेंट कुछ भी हो। आपको ये पता है इंटरेस्ट रेट का इंटरेस्ट रेट ज़्यादा हो सकता है। आपको ये पता है उसके ज़्यादा होने की वजह से इंटरेस्ट ज़्यादा देना पड़ सकता है, लेकिन आप उसकी कोई फ़िक्र नहीं करोगे। ठीक है, आप बोलोगे कि जो इंटरेस्ट रेट की मार्केट है उसमें जो होना है मेरे साथ वो हो। दूसरी जो चीज़ आप करोगे ना वो है स्टार्ट अ फ्यूचर डील। ये की बात है, यानी कि फ्यूचर की डीलिंग आज ही स्टार्ट कर दोगे। अब फ्यूचर की डीलिंग किस तरह से होगी, आपने ये देखना होगा कि सवाल जो है वो बोरोइंग वाला है, यानी कि उधार लेना है या वापस करना। यहाँ पर क्या करना है हमें सर, यहाँ पर हमें फंड्स बोरो करना है, यानी कि हमें लोन लेना। देखिए जब लोन लेना होता है ना तो इंटरेस्ट देना पड़ता।
तो मुझे रिस्क किस बात का है? क्या मुझे रिस्क इस बात का है कि फ्यूचर में जो इंटरेस्ट रेट है वो कम हो जाएगा, या मुझे रिस्क इस बात का है कि फ्यूचर का इंटरेस्ट रेट ज़्यादा हो जाएगा? सर कम हो जाएगा ना तो, तो मुझे फ़ायदा है, कम इंटरेस्ट देना पड़ेगा। मुझे इस बात का रिस्क है, मुझे इस बात का रिस्क है फ्यूचर में इंटरेस्ट रेट इंक्रीज़ ना हो जाए, क्योंकि अगर फ्यूचर में इंटरेस्ट रेट जो है वो अभी जो सात परसेंट है, अप्रैल में आठ परसेंट, नौ परसेंट, दस परसेंट एक्स वाई जेड ज़्यादा हो गया ना, तो मुझे ज़्यादा इंटरेस्ट देना पड़ेगा। तो आपने पहले ये आइडेंटिफाई करना है कि बोरोइंग का केस है, इसीलिए मेरा जो कंसर्न है वो ये है कि इंटरेस्ट रेट ज़्यादा ना हो जाए। दूसरी चीज़, मुझे ये चीज़ याद रखनी है, इफ़ इंटरेस्ट रेट इंक्रीजेस, अगर फ्यूचर का इंटरेस्ट रेट ज़्यादा होगा, the future prices will decrease, तो फ्यूचर की प्राइजेस डिक्रीज हो जाएंगी, कम हो जाएंगी। अगर इंटरेस्ट रेट फ्यूचर में ज़्यादा होगा, ये मेरा कंसर्न है, तो फ्यूचर प्राइजेस जो है वो कम हो जाएंगी। बिल्कुल सर, ये मुझे याद है। तो हम क्या करेंगे, देखें हम जो है ना फ्यूचर मार्केट में फ्यूचर्स की बाइंग एंड सेलिंग कर सकते हैं। हम पहले बेच और बाद में ख़रीद भी सकते हैं, और पहले ख़रीद और बाद में बेच भी सकते हैं, ये याद रखना। तो सर हम फ्यूचर मार्केट में क्या करेंगे, ज़रा गौर से सुनना, ज़रा गौर से सुनना, ज़रा गौर से सुनना। आज इंटरेस्ट रेट सात परसेंट है, फ्यूचर की प्राइस कितनी है नाइन्टी थ्री। कुछ टाइम बाद सवाल के डेटा के हिसाब से, एग्जाम्पल के हिसाब से इंटरेस्ट रेट नौ परसेंट हो जाएगा, फ्यूचर्स नाइन्टी वन के हो जाएंगे, क्योंकि हमें पता है इंटरेस्ट रेट इंक्रीज होगा तो फ्यूचर की प्राइस कम हो जाएगी। अब हम दो काम कर सकते हैं कि आज हम फ्यूचर्स ख़रीदें और फिर बाद में बेचें, या हम ये भी कर सकते हैं कि आज हम फ्यूचर्स ख़रीदें और बाद में बेचें। आपने ये लॉजिकली डिसाइड करना होगा कि क्या करना चाहिए। मेरे ख्याल से आज फ्यूचर्स बेचने चाहिए, मेरे ख्याल में आज फ्यूचर्स बेचने चाहिए और बाद में ख़रीदने चाहिए। देखिए फ्यूचर डील को क्लोज़ करने के लिए, फ्यूचर डील को क्लोज़ करने के लिए अगर आपने आज ख़रीदा है तो बाद में बेचना ज़रूरी है, आज बेचा है तो बाद में ख़रीदना ज़रूरी है। यानी कि सेलिंग एंड बाइंग कर सकते हो या फिर बाइंग एंड सेलिंग कर सकते हो। तो सर सेलिंग एंड बाइंग पे क्यों जा रहे हो? देखो अभी फ्यूचर कितने का है, नाइन्टी थ्री, महंगा है बेच दो, डील क्लोज करनी होगी, सस्ता होगा खरीद लेना। सेलिंग एंड बाइंग या बाइंग एंड सेलिंग ये कर सकते हो। तो मैं पहले सेलिंग एंड बाद में बाइंग करता हूँ, क्योंकि इस केस में मुझे लग रहा है कि फ्यूचर का इंटरेस्ट रेट ज़्यादा होगा, इंटरेस्ट रेट ज़्यादा होगा तो फ्यूचर की वैल्यू कम होगी।
तो आज महंगे दामों बेच दो, बाद में सस्ते दामों ख़रीद लो। इसको कहते हैं कि फ्यूचर की डील को क्लोज़ करना। फ्यूचर की मार्केट में फ्यूचर जो है वो ट्रेड हो रहे होते हैं और हर तीन महीने पे क्लोज़ होते हैं। कुछ हद तक मैंने इसकी डिस्कशन पहले करी है और कुछ हम आगे जब क्वेश्चंस करेंगे तो उसमें आपकी ये चीज़ क्लियर होगी। लेकिन आपने ये याद रखना है कि फ्यूचर्स को अगर ख़रीदा है तो बेच सक, बेचना होगा, बेचा है तो ख़रीदना होगा। इस तरह से फ्यूचर की डील को क्लोज़ करा जाता। तो सर फाइनली अब क्या होगा? फाइनली जब पहली अप्रैल आएगी ना, तो पहली अप्रैल वाले दिन दो चीज़ें होंगी, ठीक है। पहली अप्रैल वाले दिन दो चीज़ें क्या होंगी? नंबर वन, आपको जो छः मिलियन का लोन चाहिए था, अगर मार्केट का इंटरेस्ट रेट पहली जो हमारी एग्जांपल है, एग्जांपल के हिसाब से नौ परसेंट होगा, तो इस पर तो आपको छः मिलियन पर नौ percent into three over twelve तीन महीने के लिए, यानी कि आपको six into nine percent into three over twelve, यानी कि आपको इस पर one thirty five thousand dollars का इंटरेस्ट तो देना पड़ेगा। ये कहलाती है आपकी ओरिजिनल ट्रांजैक्शन, जिसको आपने रिस्क पे रखा था। आपने बोला कि ओरिजिनल ट्रांजैक्शन जो है उस पर जो इंटरेस्ट बन रहा होगा, उस दिन जो इंटरेस्ट रेट होगा एप्लीकेबल, उस हिसाब से मैं इंटरेस्ट दे दूंगा। फ्यूचर्स डील पर क्या होगा, जो आपकी फ्यूचर की डील होती है ना, वो आपने ओपन करी थी या स्टार्ट करी थी, क्या हो गया इसको, अच्छा जी, फ्यूचर की डील आपने जो है ना वो फर्स्ट जनवरी को स्टार्ट करी थी बाय सेलिंग फ्यूचर्स, और आपने फर्स्ट अप्रैल को उसको क्लोज़ करा है बाय बाइंग फ्यूचर्स। इस तरह से आपकी फ्यूचर की डील जो है ना वो क्लोज़ होती है। तो जो future gain on futures, gain on futures, gain on futures, वो किस तरह से आएगा? आपने 93 में बेचा, 91 में ख़रीदा, 93 में बेचा, 91 में ख़रीदा, 93 में बेचा, 91 में ख़रीदा, यानी कि आप कह लो कि दो पॉइंट्स का आपको गेन हुआ। अच्छा, ये वैल्यू जो है वो हमेशा 100 से डिवाइड होगी, परसेंटेज में होती है, 93% है और 91% है, तो आपका गेन जो है वो आ गया 93 minus 91 divided by 100 which is 0.02, 0.02, और इसको, इस, इसको जो है वो मैंने मल्टीप्लाई कर देना है थ्री ओवर ट्वेल्व से। थ्री ओवर ट्वेल्व क्यों? क्योंकि तीन महीने की बात हो रही थी। तीन महीने की बात कैसे हो रही थी? तीन महीने की बात इसलिए हो रही थी क्योंकि आप तीन महीने के लिए बोरोइंग कर रहे थे। सर अगर बोरोइंग छः महीने के लिए, नौ महीने के लिए, बारह महीने के लिए होती तो हम देख लेंगे कि उन केसेस में क्या होगा, लेकिन यहाँ पर आपका जो पीरियड था वो तीन महीने का था। तो जो गेन ऑन फ्यूचर्स है वो six million multiplied by ninety three, sorry six million से मल्टीप्लाई करना भूल गया ना, 93 माइनस 91, आपने सेल किया 93 पर, बाई किया 91 पर, डिवाइडेड बाय 100, ये चीज़ हमेशा परसेंटेजेस में होगी। तीन महीने की बात हो रही थी, ये जो रेट लेफ्ट साइड पे लिखा हुआ है सेलिंग और बाइंग वाला वो एनुअल बेसिस पर है, तो थ्री ओवर ट्वेल्व किया क्योंकि तीन महीने की यहाँ पर इस केस में बात हो रही है, मल्टीप्लाइड बाई सिक्स मिलियन जो आपकी अमाउंट है। तो 93 minus 91 divided by 100 multiplied by three over twelve multiplied by six million, इसको ज़रा करते हैं, six million into three over twelve into, ये बन जाता है थर्टी थाउजेंड डॉलर्स। ठीक है जी, तो इसका मतलब ये हो गया कि ओरिजिनल ट्रांजैक्शन में one thirty five thousand dollars पे किए और फ्यूचर की डील में, फ्यूचर्स में मैं एंटर हो गया तो उसकी वजह से मुझे थर्टी थाउजेंड बच गए, यानी कि मेरी जो नेट कॉस्ट है वो one hundred and thirty five thousand minus thirty thousand one zero five triple zero, ये मेरी नेट कॉस्ट होगी। With the passage of time आप फ्यूचर्स के जब क्वेश्चंस करोगे ना तो मज़ीद आपकी जो आ, क्या कह सकते हैं कि कॉन्सेप्ट्स हैं वो क्लियर होंगे। मैंने यहाँ पर काफ़ी चीज़ें सिंपल रखी हैं, ठीक है ना, ये बहुत एक सिंपल एग्जांपल है। फ्यूचर्स में और भी मसले आएंगे, फॉर एग्जांपल जो कॉन्ट्रैक्ट्स है वो स्टैंडर्ड साइज़ के होंगे, जैसा कि हमारे पास जो करेंसी के फ्यूचर्स होते थे उसमें होता था। दूसरी बात यह है कि हाँ, ये बात सही है कि अगर इंटरेस्ट रेट इंक्रीज़ होगा तो फ्यूचर की प्राइस डिक्रीज़ होगी, इंटरेस्ट रेट डिक्रीज़ होगा तो फ्यूचर की प्राइस इंक्रीज़ होगी, ये बात बिल्कुल सही है। लेकिन ये जो मूवमेंट यहाँ पर मैंने बिल्कुल एग्जैक्ट मूवमेंट लिखी है ना कि यार ये इंटरेस्ट रेट सात परसेंट से नौ परसेंट पर गया तो फ्यूचर्स की वैल्यू 93 से 91 पर गई, मूवमेंट होगी इसी डायरेक्शन में, लेकिन एब्सोल्यूट मूवमेंट हो या जिस तरह से यहाँ पर दो परसेंट और दो परसेंट की ही दोनों में मूवमेंट है ऐसा ही हो ये ज़रूरी नहीं है। ठीक है, तो ये कुछ कॉम्प्लेक्स चीज़ें मैंने यहाँ पर इन्वॉल्व नहीं की। यहाँ पर एग्जाम्पल जो है वो मैंने सीधी सादी सिंपल सी बनाई और उसकी वजह से ये one zero five triple zero का आंसर आ रहा है। आपने एक एक चीज़ पॉज कर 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 कॉपी करनी है। अच्छा, आपकी नेट कॉस्ट कितनी पड़ रही है ऐसा करने से? देखिए one zero five triple zero की आपकी कॉस्ट पड़ रही है फॉर थ्री मंथ्स, तो एनुअल कॉस्ट क्या होती है, थ्री से डिवाइड और बारह से मल्टीप्लाई। अगर पूरे साल के लिए लोन लिया हुआ होता तो one zero five triple zero divided by three into बारह, तो मेरी कॉस्ट जो है वो होती फोर ट्वेंटी थाउजेंड, और फोर ट्वेंटी थाउजेंड की कॉस्ट होती एनुअल अगर पूरे साल के लिए लोन होता for a six million loan, अगर पूरे साल के लिए लोन होता तो four twenty thousand divided by six million इफेक्टिवली रेट क्या बन रहा है? सेवन परसेंट यानी कि ऐसा रेट बन रहा है जो फ़र्स्ट जनवरी का रेट था। आपको नौ परसेंट के हिसाब से इंटरेस्ट नहीं देना पड़ रहा, जो आपकी नेट कॉस्ट बन रही है उसके हिसाब से आपका जो एप्लीकेबल रेट बन रहा है वो सात परसेंट बन रहा है। ये मैंने ऐसी एग्जाम्पल बनाई कि जिसमें इफेक्टिव रेट जो आपका बने ना वो भी वही बने जो आज रेट था, लेकिन ऐसा ज़रूरी नहीं है। यहाँ पर फ्यूचर्स की प्राइस और इंटरेस्ट रेट की मूवमेंट मैंने बिल्कुल ऐसे ही दिखाई कि यार वहाँ पर अगर दो परसेंट का नुकसान हो रहा है तो दूसरी जगह दो परसेंट का फ़ायदा हो रहा है, लेकिन इस एक ही डायरेक्शन में ये चीज़ मूव करेगी ऐसा ज़रूरी नहीं है। ठीक है जी। तो ये हमने दूसरी चीज़ डिस्कस करी इंटरेस्ट रेट फ्यूचर्स। मैंने इसकी कुछ बेसिक बेसिक सी बातें डिस्कस करी हैं, ज़्यादा डिटेल में और कॉम्प्लेक्स एग्जांपल्स नहीं बनाई हैं। जब हम पास पेपर्स देखेंगे तो हम उसमें मज़ीद इसको कॉम्प्लेक्स हद तक ले जाएंगे। अब हम अपनी अगली टेक्निक जो है उसको देखते हैं। हमने क्या-क्या डिस्कस कर लिया, हमने फॉरवर्ड रेट एग्रीमेंट्स डिस्कस कर लिए, इंटरेस्ट रेट फ्यूचर्स डिस्कस कर लिए और ऑप्शंस और स्वैप्स अब देखते हैं। लेकिन वो मैं देखते हैं, हम देखते हैं अगले लेक्चर में। ठीक है जी, यहाँ तक एब्जॉर्ब करें, कॉपी करें और फिर इंशाल्लाह अगले लेक्चर में देखते हैं।